हलो फ्रेंट्स वेलकम है आप सभी का राइटिंग एबिलिटी सेक्शन के तहत आज हम कंप्लीट करेंगे फ्रेंट्स मैसेज राइटिंग क्या है बहुत ही सिंपल सा है फ्रेंट्स यह और वस थोड़ा सा फॉर्मेट एक्जामपल्स की पॉइंट्स हम देख लेंगे तो हमा सेक्शनी पैसमें स्काश्रा चै पर मिल्हुस्ट्स जो केमारे चली रहा है तो श्रू करते हैं वहारे लिस हुग इसकल का European समया च्रहा है तो यह पोस्कार भी है चोटा सा इसका बनेगा बिल्कुल वीडियो Message Writing विद्स A message is a method of conveying information in a precise and clear manner Information convey करना है बहुती चोटे वे में Clearly बिल्कुल कुछ भी extra नहीं होना चाहिए A message is a short piece of informal writing Informal writing है Formal कुछ नहीं कि अपचारिक ताही निभाई जा रही है ऐसा कुछ नहीं है Informal writing होती है Short उसमें कुछ short piece Written to communicate something very important Or to give instruction regarding some urgent work और लिखा जाता है कुछ बहुती urgent, important बताने के लिए और कुछ instruction देना है उसके लिए ये लिखा जाता है बहुती short piece में Message Informal होता है Short piece में होता है Important कुछ convey करना है और कुछ instruction देना है urgent है तो उसके लिए message writing हम यूज करते है Most often अब देखिए Message word जो definite संदेश जिसको हम इंदी में कहते हैं हम खुद भी use करते हैं और आजकल तो जमाना mobile का है तो काफी है लेकिन फिर भी क्या एक writing skills में ऐसे इसको माने जाता है कि टेलीफॉन जो conversation होती है वो उसको कैसे लिखना है message के वे में ठीक है Most often the input for a message comes in the form of a telephonic conversation between two people दो लोगों के बीच टेलीफॉन बात होई है और किस के लिए एक व्यक्ति ने call किया है ठीक है इन से phone में बात करी है पर ये जो है वो तीसरे व्यक्ति के बारे में पूछ रहे है तो अब इन्होंने इनको बता रही है जो भी बता रहना था और ये व्यक्ति message लिखेगा message ये वहला व्यक्ति लिखेगा जिसने उसका phone receive किया है और यह लिखेगा इन के लिए, इन महाशे के लिए, ठीक है, तो यह हमारा हो जाता है, टेलिफॉनिक कन्वरसेशन, जो मैसेज में लिखते हैं, दो लोगों के बीच बात होती है, फिर वह दूसरा व्यक्ति, थर्ड परसन के लिए यह लिखा जाता है, ना वाइटल कन्वरसे के बीच बात होई है, कन्वरसेशन होई है, ठीक है, तो उस बात को हम लोग एक मैसेज में कन्वर्ट कर देंगे, ठीक है, तीसरे व्यक्ति के लिए, अब उसको पूरी बात तो सुलाएंगे, ने कि हेलो, यह हुआ, वह पूरा एक्जेक्ट तो नहीं बोलेंगे ना, अपन कन्वर्सेशन होई है, कन्वर्सेशन को कन्वर्ट कर रहा है, मैसेज में, फोरा तर्ड परसन, किसी तिसरे व्यक्ति के लिए, आपके लिए एक फोन आयता, और समें यह यह बोला गया है, आपको यह करना है, कोई भी इंस्ट्रक्शन है, वो बताना है, तो यह हो जाता है, टेलिफॉनिक कन्वर्सेशन जो हम इस्पेशली जो राइटिंग स्किल में यूज करते हैं वेरेस सम्टाइम स्टेंडर इंस्ट्रक्शन कंटें नैसेसरी इन्फरमेशन फॉर दा मैसेज और कभी-कभी कुछ इंस्ट्रक्शन होता है कुछ जरूरी इन्फरमेशन भी मैसेज के तुरू पहुंचाई जाती है सच मैसेज सच मैसेजज आड़ेटें और स्मॉल पीस आफ पेपर्स कॉल्ड मैमो स्लिप तो इस तरह की जो मैसेज होता है कुछ रोटी सी परची पर लिख जाते आं और जो बेजे जाते हैं तो उसको मैमो स्लिप भी कहते है friends एक हम memo slip का example देख लेते हैं जो यूज किया जाता है offices बगरा में तो telephone message slip जा सकी है तो वह telephone आया था ना जैसे तो companies में यूज करते हैं caller कौन था Mr. Flip का phone आय था CEO semi office.com इनके लिए message कहा था wanted to visit for discussing volunteer training program to employ of Fatima group required it required it for meeting time वो meeting time पूछ रहते वह यह काम है visiting करना है अपनको विजिट करना है employees को volunteer के training के लिए तो उसको meeting का time क्या है यह पूछ रहा है टेलीफॉन के जरी उनका telephone का time भी यह जरूर लिखना है तो फिर receive किस ने किया call receive यह employee का number है और call back करना है तो जिस number से phone आया था उसी पर ही हमें same है जब पर call करना है यह होता है message slip जो offices में use की जाती है memo slip कहते है format पे हम आ जाते हैं बहुत ही easy format difference इसका message date और time जरूर लिखना है name जिसके लिए message आया था और salutation फिर लिख देंगे उसके लिए sir maim dear uncle father whatever content में क्या लिखना है किसका call है why he or she called follow up it requires और जो extra है जो भी बात है में लिख देंगे फिर आप नीचे अपना नाम लिखो राइटर नेम से ठीक है वहां पे employee का name लिखा दा ना उसका employee का service लिख दिया था यहां पर आपको अपना नाम लिखना है format हो गया बस यह format बॉक्स में है यह देख लिजिए examples में हम देख लेंगे पहले तो देखिए general instruction भी पढ़ेंगे पर पहले इसके हम दो example देखेंगे message के बहुत ही important और बहुत ही easy way में देखिए इस तरह का question मिलता है हमें read the conversation between Sam and Joseph Sam और Joseph के बीच हो रही है बात phone पर Sam was going out and so he left a message for his father and Joseph ने phone किया है Sam को Sam के father से बात करने के लिए Sam ने phone उठाया क्या बात होई और 50 words में यह बहुत ही short piece है 50 words में तो यह भी देख सकते हैं कि short piece of writing 50 words में लिखा जाता है notice be friends 50 words में लिखा जाता है तो Sam और Joseph की विच क्या बात होई जोसेफ का call आता है can I speak to Mr. Simon तो Sam बोलते है I am sorry he is out of station वो तो नहीं है Joseph बोलते है when is he expected back कब वापस आएंगे Sam he will be home by tomorrow evening कल शाम तक वापस आएंगे तो Joseph कहते है could you please remind him that Anil's wedding is on December 30 we had planned to go तो Joseph कहते है Sam से कि क्या तुमने यार दिला दोगे कि Anil की शादी है 30 December को और हमें साथ में जाने का हमने planning किया था किसने साथ में जाने का planning किया था Joseph और Mr. Simon ने इसलिए Joseph ने Mr. Simon को phone किया है but since my son is in hospital Mr. Joseph कह रहा है कि अब लेकिन मेरा बेटा hospital में है I will not be going for the wedding इसलिए अब मैं शादी में नहीं जा रहा हूँ तो यहीं उन्हें message पहुचाना था कि हमने प्लान किया था साथ में जाने का 30 December के शादी है पर हम लोग साथ में अब नहीं जा पाएंगे मेरा बेटा hospital में है George is going and he can join him एक और कोई व्यक्ति है George वो जा रहा है और Mr. Simon जो है उसके साथ जा सकते हैं शादी में tell him to give me a ring when he comes back उन से कहना कि मुझे एक बार phone करें जब वो वापस आ जाए तो तो Sam कहता है शेयर अंकल जॉसेफ कहता है थैंक्यू Sam ये इस तरह का question मिल गया एक टैली फॉन में जो बात चीत हुई है वो हमारे सामने लिख दी गई अब इससे आप message लिखेंगे तो message कौन लिखेगा Sam लिखेगा किसके लिखेगा अपने father के लिए क्योंकि Sam जा रहा है ब और 10.30 morning time is dead विल्कुल salutation ऐसी आएगा कुछ ऐसा खास नहीं है कि रिस्पेक्टल ऐसा कुछ नहीं मिस्टर जॉसेफ ने कॉल किया था आपको यार दिलाने के लिए that Anil's wedding is on 30 December Anil की शादी है 30 December को he and you had planned earlier to go together उसने और आपने मिल साथ जाने का प्लान किया था शादी में उसके जो बेटा है उसका वो हॉस्पिटल में admit हो गया है तो वो साथ में आपके नहीं जा पाएंगे शादी में you can accompany Mr. George for the occasion और आप Mr. George के साथ जा सकते हैं call him when you are back अब आप देख लीजिए एक भी बात उस ने लिखी और सारी important बात लिख दी क्या है ना जैसे कि हम लोग न ऄठें और यहां नरेशंब पढ़े है ना टारेक्ट ए इंडरेक्ट स्पीच कूं पढ़ते है ना वहीं है बस द बिल्कुल आप यह जो है डिर्ट स्पीच है और जो आंसर में लिखना है इन डिर्ट स्पीच में लिख दिया हुन्होंनें यह होता है यह एक एक संपल हो गया एक और एक्सांपल हम देख लेते हैं यह रोमा के लिए है तोड़ी और फ्रेंड रोजी हैड का फोन आई था और जब आप मार्केट गए थे in fact she had to tell you that your music classes shall be suspended उसने कहा है कि आपको बताने के लिए आपकी music class त्पेंड हो गया है because your teacher is not well instead it would be held on Sunday आपकी teacher बीमार है और वो शायद class अब Sunday को होगी if you like you may talk to her और तुम्हें लगता है तो तुम और बात कर लो रोजी से और अच्छे से पोच लो तो ये रोमा के लिए मैसे इस तब होती शॉट वे में कि उसकी music class अस्पेंड होगी लोमा जब मार्केड के थी तो उसके लिए फोन आया होगा उसकी मदर के पास लाइक दिस तो ये थोड़े एक्जामपल है बहुत ही इजी है बहुत ही इजी है कुछ नहीं है इसमें डिरेक्ट इंडिरेक्ट हमें आता है ना बस वही चीज़ हमें यहाँ पर करनी है चलिए जनल इस्ट्रक्शन हम देख लेते हैं मैसेज राइटिंग के लिए अब मैसेज डस नॉट नीट एन एड्रस एड्रस की जरूवत नहीं है दा मैसेज मस्ट भी पोटी ना बोक्स बॉक्स में लिखना है हमने देखी लिए फेंट्स एग्जांपल में की पोटी बिल्कुल ब्रीफ और प्रसाइज लिखनी है मैसेज शुट भी रिटिन इन रिपोर्टेट स्पीच यानकी इन डिरेक्ट नरेशन में लिखना है नेम और शिगनेचर ऑफ दसेंडर शूट भी पूट एटर अ अड़ बगते समय है यह आप सिंबल्स होते ना जो अब्रिवियेशन होते हैं वो यूज कर सकते हैं चोटे वे में लाइक mister हो गया और symbols हो गए चोटा लिखने के लिए तो आप use कर सकते हैं short forms sender और receiver address is not a necessity sender का और receiver का दोनों की address ज़रूर ही नहीं है only a brief salutation होना चाहिए एक चोटा salutation होना चाहिए जैसे कि dears, uncle, sir, ma'am, dad तो यह होता है salutation इसको हम कहाते हैं तो यह होना चाहिए लेकिन mention time and date of writing the message time or date जरूर mention करना है put the sender's name signature at the end of the name यह होई चुका है include name of the person for whom the message is written originally written उस व्यक्ति का नाम जरूर लेखे जिसके लिए यह message आया है ठीक है उसमें लिखाता है रोमा तो रोमा के लिए message था ना वो dear रोमा तो यह हमें लिखना है write only the important points without adding anything of your own सिर्फ important point लिखना है और अपने करब से कुझ आइट नहीं करना है contracted form of words जो words come चोटे way में लिखते है ना I will को I'll don't like this doesn't यह आप यूज कर सकते हो the choice of tense could be present past or future time जो tense कौन सा यूज करना है तो यह time पे depending on ideas theme of message of the given जिस तरह का वो में उस तरह का जो situation है उसके सापसे ऐसा कुछ नहीं कि एक की for tense में कोई एक टैंस और उसी में आपको message लिखना है ऐसा कुछ में नहीं है कोई से भी tense में लिख सकते हैं जिस तरह का situation दिखाए जाए message में यूज एप्रोप्रोप्रेट लेंग्विच स्टाइल और फॉर्मेट भी क्लियर ब्रीफ एंड टूद पॉइंट की बात लिखना है क्लियरली ब्रीफली तो फ्रेंट्स मैसेज हमने बहुत ही छोटे वे में आज इस वीडियो में complete किया है only 22 points में हमने format देखे, examples देखे, two example format और सब कुछ हमने complete करा message के तहित message writing क्या है कैसे है तो यह होगी हमारा message writing और देखिए इसके पहले मैंने notice writing बनाये था वो भी आप जरूर देखिए 30 points का मैंनाये था format है उसमें भी key points है और examples पूरे दिए गए है और एक और बनाया है report writing format है salient features 30 important points है यह आप ज़रूर देखिए report writing, notice writing, writing ability section B के तहत मैंने ये videos बनाये है और letter writing इन सब के description box में मैं आपको link भी देदूँगी और आज हमने पढ़ा है writing ability message writing ठीक है message writing बढ़ा है writing ability section के तैत तो आज के lesson में friends इतना ही points वीडियो देखने के लिए thank you, खुश रहिए positive रहिए friends जाहे